Good morning everyone, welcome to civil services study. ये प्रैक्टिस सेट नंबर 301 301 है। ये टेस्ट सीरीज UPPSC RO/ARO के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जीएस के प्रश्नों पर। इन सभी टेस्ट की आप फुल टेस्ट पीडीएफ सीरीज प्राप्त कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके, और Playlist इसकी बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 301 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। पहला प्रश्न ज्योग्राफी का है ये। निम्नलिखित में से कौन से उष्णकटिबंधीय चक्रवात हैं, यानी ट्रॉपिकल साइक्लोन है? चक्रवात होता है, चक्रवात के विपरीत होता है प्रति चक्रवात। मान लीजिए यह अपनी पृथ्वी है ही पृथ्वी, ऊपर का हो गया उत्तरी गोलार्ध, नीचे का हो गया दक्षिणी गोलार्ध। तो जो चक्रवात है वो यहाँ भी आएगा, चक्रवात दक्षिणी गोलार्ध में भी आएगा। इसके विपरीत जो होता है प्रति चक्रवात, वो भी उत्तरी गोलार्ध में भी आता है और दक्षिणी गोलार्ध में भी आता है। जो इनकी दिशा होती है, कौन सा वामाव्रत घूमता है, कौन सा दक्षिणाव्रत घूमता है, उससे रिलेटेड प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। यहाँ पर जो प्रश्न है वो है निम्नलिखित में से कौन से ट्रॉपिकल साइक्लोन है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, टाइफून, टॉर्नेडो, बिली, बिलीज। देखिए टाइफून भी, टॉर्नेडो भी, विली विलीज भी, ये तीनों के तीनों उष्णकटिबंधीय चक्रवात हैं। तो 1 2 3 इसका आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, ये कहाँ आते हैं, किस देश में आते हैं, उस पर भी प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछे गए। उष्णकटिबंधीय चक्रवात उत्तरी गोलार्ध में वामाव्रत घूमते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात तीव्र तूफान होते हैं जो 119 किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक की गति और भारी वर्षा के साथ गर्म उष्णकटिबंधीय महासागरों में उत्पन्न होते हैं, जैसे कि टाइफून चीन सागर और प्रशांत महासागर में, टोर्नेडो पश्चिमी अफ्रीका और दक्षिणी संयुक्त राज्य अमेरिका की गिनी भूमि में, हरिकेन कैरेबियन सागर और अटलांटिक महासागर में, बिली बिलीज उत्तर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में और उष्णकटिबंधीय चक्रवात हो गए हिंद महासागर क्षेत्र में, ये नाम है। ठीक है, तो सारे के सारे ट्रॉपिकल साइक्लोन है, डी है इसका आंसर। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं। सब्सक्राइब रखिएगा Civil Services Study चैनल को। दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न दो स्टेटमेंट वाला है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। जब हवा तेजी से चलती है तो उसे आंधी कहा जाता है, और जब इस आंधी में धूल की मात्रा बहुत अधिक होती है तो इसे धूल भरी आंधी कहते हैं। गर्मियों में जो आंधियाँ आती हैं उनका प्रमुख कारण तापमान के बढ़ने की वजह से बना वायु का कम दबाव का क्षेत्र होता है। अब यहाँ स्टेटमेंट दूसरा वाला एलिमिनेट हो सकता है कि वायु का कम दबाव का क्षेत्र होता है या अधिक दबाव का क्षेत्र होता है। बिल्कुल कम दबाव का क्षेत्र होता है, और पहला वाला तो पढ़ते ही समझ जाओगे कि वो करेक्ट है इतना।
करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। देखिए, आंधी जो है मौसम से संबंधित घटना है जिसमें तेज हवाओं के साथ धूल और गुबार उड़कर दृश्यता यानी विजिबिलिटी को कम कर देता है। कभी-कभी आंधी झंझावाती और चक्रवाती तूफानों के पहले हिस्से को भी कहा जाता है जिसमें वर्षा नहीं होती। गर्मियों में चलने वाली आंधी आमतौर पर तापमान के बढ़ने की वजह से हवा का दबाव कम होने के कारण आती हैं और इस हवा के दबाव को संतुलित करने के लिए ठंडी जगह से ज़्यादा दबाव वाली हवा तेज़ी से गर्म जगह की तरफ बढ़ने लगती है, जो अपने साथ धूल भी लेकर आती है, जो आगे चलकर धूल भरी आंधी का रूप ले लेती है। तो दो प्रश्न ये ज्योग्राफी के हो गए, तीसरा प्रश्न ज्योग्राफी का ही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पृथ्वी के केवल उत्तरी गोलार्ध में चक्रवात आते हैं। उत्तरी गोलार्ध में आने वाले चक्रवातों को हरिकेन, टाइफून आदि नामों से जाना जाता है। कौन सा करेक्ट है इसमें? देखिए, अभी अर्थ थी ऊपर, ऊपर का उत्तरी गोलार्ध, नीचे का दक्षिणी गोलार्ध। तो चक्रवात जो आएगा उत्तरी गोलार्ध में भी आएगा, दक्षिणी गोलार्ध में भी आएगा। इसके विपरीत होता है प्रतिचक्रवात यानी एंटी साइक्लोन। चक्रवात यानी साइक्लोन, प्रतिचक्रवात एंटी साइक्लोन। वो एंटी साइक्लोन भी उत्तरी गोलार्ध में भी आएगा, दक्षिणी गोलार्ध में भी आएगा। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। बाकी उत्तरी गोलार्ध में आने वाले जो चक्रवात हैं हरिकेन, टाइफून आदि नामों से जाने जाते हैं। दूसरा वाला करेक्ट है, केवल करेक्ट ही पूछा है, दो है इसका आंसर केवल। देखिए, पृथ्वी के दोनों गोलार्धों में, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध, दोनों गोलार्धों में चक्रवात आते हैं, साइक्लोन आते हैं। ये चक्रवात उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुइयों की विपरीत दिशा में यानी काउंटर क्लॉकवाइज तथा दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुइयों की दिशा में चलते हैं यानी क्लॉकवाइज। इस चीज़ को याद रखिएगा। दोनों गोलार्धों के चक्रवातों में केवल यही बड़ा अंतर है। उत्तरी गोलार्ध में इसे हरिकेन, टाइफून आदि नामों से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर भी ज्योग्राफी का है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। भारत में अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से ही अधिकांश तूफानों की उत्पत्ति होती है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात कम दबाव प्रणाली है। भारत में अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से ही अधिकांश तूफानों की उत्पत्ति होती है, करेक्ट है। मान लीजिए यह है इंडिया, इन और ये इन दो को अगर पानी का टब मान लिया जाए, ठीक है, यह है अरब सागर पानी का टब, यह है बंगाल की खाड़ी पानी का टब। तो अधिकांश तूफान कहाँ से, यहीं से तो उत्पन्न होंगे, और वर्षा भी यही दोनों टब कराते हैं पानी से भरे। बाकी उष्णकटिबंधीय चक्रवात कम दबाव प्रणाली है, हमेशा याद रखिएगा कम दबाव प्रणाली है, जहाँ अधिक दबाव प्रणाली लिखा हो उसे गलत कर दीजिएगा। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो भारत में अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से ही अधिकांश तूफानों की उत्पत्ति होती है, जिन्हें उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहा जाता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात या ट्रॉपिकल साइक्लोन कम दबाव प्रणाली है जो उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के समुद्र तटों में समुद्र में महासागरों के ऊपर विकसित होते हैं और भारतीय उपमहाद्वीप के आसपास उठने वाले तूफान घड़ी की सुई की दिशा में आगे बढ़ते हैं।
पांचवा प्रश्न दो स्टेटमेंट वाला क्या कहता है? सौर तूफान सूर्य की सतह पर आए क्षणिक बदलाव से उत्पन्न होते हैं और सूर्य की सतह पर बड़े पैमाने के विस्फोट होते हैं, जिसके दौरान कुछ हिस्से बेहद चमकीले प्रकाश के साथ असीम ऊर्जा छोड़ते हैं, जिसे सौर लपट, ठीक है, यानी सोलर फ्लेयर या सन फ्लेयर कहा जाता है। सौर तूफान सूर्य की सतह पर आए क्षणिक बदलाव से उत्पन्न होते हैं, करेक्ट है पहला स्टेटमेंट। और सूर्य की सतह पर बड़े पैमाने के विस्फोट होते हैं, जिसके दौरान कुछ हिस्से बेहद चमकीले प्रकाश के साथ असीम ऊर्जा छोड़ते हैं, इसको सोलर फ्लेयर कहा जाता है। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। और इससे रिलेट यदि करंट से किया जाए इसको तो आदित्य एल वन भारत का सौर मिशन है और पार्कर सोलर प्रोब संयुक्त राज्य अमेरिका का सौर मिशन है, इन दोनों को याद रखिएगा। बाकी कुछ एक्सप्लेनेशन की आवश्यकता है नहीं उसमें। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट वाला कथन है, कौन सा इसमें करेक्ट होगा? ये प्रश्न है साइंस का। पर्यावरण प्रदूषण मानवीय क्रियाकलापों के अपशिष्ट उत्पादों से मुक्त द्रव्य एवं ऊर्जा का परिणाम है। दस्त यानी डायरिया, आंतों के कृमि, हेपेटाइटिस, जल जनित बीमारियाँ हैं क्या? बिल्कुल, हेपेटाइटिस, दस्त, आंतों के कृमि ये जल जनित बीमारियाँ हैं, प्रदूषित जल के पीने से होती हैं। पहला वाला भी सही है, करेक्ट है दोनों के दोनों सी। देखिए, पर्यावरणीय प्रदूषण मानवीय क्रियाकलापों के अवशिष्ट उत्पादों से मुक्त द्रव्य एवं ऊर्जा का परिणाम है। प्रदूषण के अनेक प्रकार हैं। प्रदूषकों के परिवहित एवं विसरित होने के माध्यम के आधार पर प्रदूषण को निम्नलिखित प्रकारों में वर्गीकृत किया जाता है, जैसे कि जल प्रदूषण हो गया, ध्वनि प्रदूषण हो गया, भू प्रदूषण हो गया, वायु प्रदूषण हो गया, भू यानी मृदा प्रदूषण। जल प्रदूषण जल जनित बीमारियों का प्रमुख स्रोत है। संदूषित या प्रदूषित जल के उपयोग के कारण मानव में दस्त लगना, डायरिया, आंतों के कृमि, हेपेटाइटिस जैसी बीमारियाँ होती हैं। और विश्व स्वास्थ्य संगठन कहता है या उसकी रिपोर्ट दर्शाती है कि भारत में लगभग एक चौथाई संचारी रोग जल जनित होते हैं, ठीक है, प्रदूषित जल के पीने से। सातवां प्रश्न, जीवाश्म का, जीवाश्म ईंधन का दहन, खनन और उद्योग वायु में निम्नलिखित में से क्या निर्मुक्त करते हैं? Hydrocarbon, carbon monoxide, carbon dioxide, sulphur एवं नाइट्रोजन के ऑक्साइड। सल्फर एवं नाइट्रोजन के ऑक्साइड इंपॉर्टेंट है, वायु प्रदूषण, अम्ल वर्षा प्रदूषण का कारण बनते हैं ये। जीवाश्म ईंधन को जलाओगे, खनन और उद्योग वायु में बिल्कुल सल्फर और नाइट्रोजन का ऑक्साइड तो निर्मुक्त करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड भी निकलेगी, हाइड्रोकार्बन भी, कार्बन मोनोऑक्साइड भी, तो सारे के सारे हैं ये one two three four D है इसका आंसर।
देखिए, जीवाश्म ईंधन का दहन, खनन और उद्योग वायु प्रदूषण के प्रमुख स्रोत हैं। ये प्रक्रियाएँ वायु में सल्फर और नाइट्रोजन के oxide, hydrocarbon, carbon dioxide, carbon monoxide, सीसा यानी लेड और एस्बेस्टस को निर्मुक्त करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए, दो स्टेटमेंट वाला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। वायु प्रदूषण के कारण अम्ल वर्षा भी हो सकती है। नगरों में गर्मियों के पश्चात पहली बरसात में पीएच का स्तर उत्तरवर्ती बरसातों से सदैव अधिक होता है। ठीक है, नगरों में जब गर्मी आना स्टार्ट होती है तो जो पहली बारिश पड़ती है, ये स्टेटमेंट बोला, पहली बारिश जो पड़ती है उसमें पीएच लेवल बहुत हाई होता है बरसात में, जो आने वाली बरसात है उसकी तुलना में। तो ये गलत है स्टेटमेंट, ठीक है। पहली बारिश में पीएच लेवल कम होगा, जो आने वाली बरसात होगी उसमें अधिक होगा, ठीक है। जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए, पहली बारिश में पीएच लेवल अधिक होना चाहिए, क्योंकि जितना कचरा वो पहली बारिश में सब आ जाएगा नीचे को, उसके बाद जो है जो वर्षा का जल होगा वो साफ़ होगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। पहली बारिश में पीएच लेवल कम होगा, यानी वो कम अम्लीय होगी, और आने वाली जो बरसात होगी वो अधिक अम्लीय होगी नगरों में। तो गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट, पहला वाला सही है। देखिए, वायु प्रदूषण के कारण अम्ल वर्षा हो सकती है, करेक्ट है। नगरीय पर्यावरण का वर्षा जल विश्लेषण इंगित करता है कि गर्मियों के पश्चात पहली बरसात में पीएच का स्तर, गर्मियों के पश्चात की बात हो रही है, गर्मियों के पश्चात पहली बरसात में पीएच का स्तर उत्तरवर्ती बरसातों से सदैव कम होता है, इसलिए गलत है दूसरा स्टेटमेंट, ठीक है, गर्मियों के पश्चात। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, तीन स्टेटमेंट है इसमें। प्रदूषण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। वायु प्रदूषण में सल्फर के ऑक्साइड यानी SO2 और SO3 comma nitrogen के ऑक्साइड सन्निहित होते हैं वायु प्रदूषण में। अनुचित मानव क्रियाकलाप, अनुपचारित औद्योगिक अपशिष्ट का निपटान और क्या क्या उर्वरकों का उपयोग प्रदूषण को बढ़ाने वाले उर्वरक हैं, वो कारक हैं। भूमिगत जल के प्रदूषित होने का कारण उर्वरक है यानी फर्टिलाइज़र, ठीक है, जो खेतों से नदियों झीलों में मिलेगा फिर ग्राउंड वाटर में चला जाएगा। बिल्कुल ये चीज़ें आपने पढ़ी होंगी, स्कूल में पढ़ी होंगी। करेक्ट है पहला स्टेटमेंट, वायु प्रदूषण में सल्फर के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड सन्निहित होते हैं। अनुचित मानव क्रियाकलाप, अनुपचारित औद्योगिक अपशिष्ट का निपटान और उर्वरकों का उपयोग भूमि प्रदूषण को बढ़ाने वाले कारक हैं। भूमिगत जल के प्रदूषित होने का कारण फर्टिलाइजर और उर्वरक है। बिल्कुल ये सारे के सारे स्टेटमेंट करेक्ट हैं। तो कौन सा वाला वन टू थ्री किसमें सी, सी है इसका आंसर।
देखिए, वायु प्रदूषण में सल्फर के ऑक्साइड यानी SO2 और SO3 comma nitrogen के oxide, comma carbon monoxide, asbestos और बेरिलियम आदि सन्निहित है। तो पहला स्टेटमेंट सही हो गया। अनुचित मानव क्रियाकलाप, अनुपचारित औद्योगिक अपशिष्ट का निपटान और उर्वरकों का उपयोग आदि भूमि प्रदूषण के स्रोत है, तो दूसरा वाला सही हो गया। कृषि क्षेत्र में उपयोग किए जाने वाले उर्वरकों यानी फर्टिलाइजर जैसे कि नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस, जिंक आदि शामिल होते हैं, जो जल के साथ घुलकर भूमिगत जल तक पहुँच जाता है या जाते हैं। ये उर्वरक धरातलीय जल में नाइट्रेट की मात्रा को बढ़ा देते हैं, जो भूमिगत जल को प्रदूषित करते हैं। यही कारण है कि भारत में अब भूमिगत जल यानी ग्राउंड वाटर पीने योग्य नहीं रहा। तो तीसरा वाला भी करेक्ट हो गया, सारे के सारे करेक्ट हो गए, डी है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। ध्वनि प्रदूषण के संदर्भ में दो स्टेटमेंट है, यहाँ पर कौन सा सही होगा? विभिन्न विभिन्न स्रोतों से उत्पन्न ध्वनि का मानव की सहनीय सीमा से कम तथा सहज होना ध्वनि प्रदूषण कहलाता है या ध्वनि प्रदूषण है। ध्वनि प्रदूषण की माप डेसिबल में की जाती है। यही डेसिमल होता तो गलत हो जाता, डेसिबल सही है, दूसरा सही है। विभिन्न स्रोतों से उत्पन्न ध्वनि का मानव की सहनीय सीमा से अधिक होना और असहज होना ध्वनि प्रदूषण है। सीमा से कम होगा, सहज होगा, तब तो कहाँ आएगा ध्वनि प्रदूषण वो, फिर तो कान आराम से सहजता से उसको एक्सेप्ट कर लेंगे। इसलिए गलत है पहला स्टेटमेंट, केवल दूसरा वाला ही सही है, सही पूछा है, बी है इसका आंसर। देखिए, विभिन्न स्रोतों से उत्पन्न ध्वनि की, ध्वनि का मानव की सहनीय सीमा से अधिक होना तथा असहज होना ही ध्वनि प्रदूषण है, इसलिए गलत है पहला स्टेटमेंट। ध्वनि प्रदूषण के बढ़ने का कारण प्रौद्योगिकी अन्वेषण रहे हैं, जिनके फलस्वरूप हाल के वर्षों में ध्वनि प्रदूषण गंभीर समस्या बनकर उभरा है। ध्वनि प्रदूषण के प्रमुख स्रोत क्या हो सकते हैं? विविध उद्योग, मशीनीकृत निर्माण, तोड़फोड़ के कार्य, तीव्र चलित मोटर वाहन और वायुयान। ग्यारहवा प्रश्न तीन स्टेटमेंट वाला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला कथन है, ग्रामीण क्षेत्रों में शहरों की ओर जनसंख्या का एक कारण नगरीय एवं ग्रामीण क्षेत्रों के बीच विकास का असंतुलित प्रारूप है। भूनिम्नीकरण का कारण मृदा अपरदन, लवणता तथा भूक्षारता है। भूनिम्नीकरण का अभिप्राय स्थायी और अस्थायी तौर पर भूमि की उत्पादकता की कमी है। कौन सा इसमें सही है? इस तरह के स्टेटमेंट बनाकर पिछले कई वर्षों से यूपीपीसीएस में भी पूछे जा रहे हैं और आरओ में भी पूछे जा रहे हैं। देखिए, ग्रामीण क्षेत्रों में शहरों की ओर जनसंख्या का एक कारण नगरीय एवं ग्रामीण क्षेत्रों के बीच विकास का असंतुलित प्रारूप है, करेक्ट है। भूनिम्नीकरण का कारण मृदा अपरदन, लवणता तथा भूक्षारता है। भूनिम्नीकरण का अभिप्राय स्थायी या अस्थायी तौर पर भूमि की उत्पादकता की कमी है। ये सारे के सारे करेक्ट हैं, उपरोक्त सभी, डी है इसका आंसर।
देखिए, ग्रामीण क्षेत्रों से शहरों की ओर जनसंख्या प्रवाह अनेक कारणों से प्रभावित है, जिसमें ग्रामीण एवं नगरीय क्षेत्रों के बीच विकास का असंतुलित विकास प्रारूप भी बड़ा कारण है। और शहरों में ग्रामीण क्षेत्रों की अपेक्षा रोजगार आदि के अधिक अवसर विद्यमान है। जीवन जीने के लिए शहरों में ग्रामीण क्षेत्रों की अपेक्षा बेहतर परिस्थितियाँ विद्यमान है। रोजगार, शिक्षा, स्वस्थ ग्रामीण जनसंख्या के नगरों में प्रवास करने के मुख्य कारक रहे हैं। ठीक है, रोजगार हो गई, शिक्षा हो गई, स्वस्थ ग्रामीण जनसंख्या के नगरों में प्रवास करने के मुख्य कारण रहे हैं। मृदा अपरदन, लवणता, भूक्षारकता से भूनिम्नीकरण होता है और भूनिम्नीकरण के कारण कृषि उत्पादकता में कमी आती है। अतः भूनिम्नीकरण का अभिप्राय स्थायी और या अस्थायी तौर पर भूमि की उत्पादकता की कमी है। तो सारे के सारे करेक्ट हैं, डी है इसका आंसर। कुछ समझ नहीं आता है तो पॉज मार के अच्छे से रिवाइंड करके पढ़ सकते हो उसको बार बार। बारहवां प्रश्न बहुत पूछा गया एग्जाम में, निम्नलिखित में से अम्ल वर्षा का एक कारण है जल प्रदूषण, भूमि प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण। मतलब एसिड रेन पे कई बार प्रश्न बने, इस तरह से नहीं बने जैसा ये है, वो S O two, N O two, sulphur और नाइट्रोजन के ऑक्साइड करके बने। यहाँ अम्ल वर्षा का कारण कौन सा हो सकता है? ऊपर था एक वायु प्रदूषण। देखिए, चूंकि वायु प्रदूषण के कारण वायुमंडल में सल्फर एवं नाइट्रोजन के ऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है, जो वातावरण में उपस्थित जलवाष्प से क्रिया करके एसिड या अम्ल बनाते हैं, जो वर्षा के जल के साथ नीचे आती है। यही अम्ल वर्षा या एसिड रेन कहलाती है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। प्रश्न है ज्योग्राफी का, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो देशों के मध्य व्यापार अंतरराष्ट्रीय व्यापार कहलाता है और अंतर्देशीय व्यापार एक देश की सीमा के भीतर राज्यों के मध्य होता है। बिल्कुल, पहला तो करेक्ट है, दूसरा भी ठीक है, पढ़ने से लग रहा है कि करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। दो देशों के बीच अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और दो एक ही देश के दो या दो से अधिक राज्यों के बीच अंतर्देशीय व्यापार, देश बटा राज्यों में। देखिए, दो देशों के मध्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, दो देशों के मध्य व्यापार अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहलाता है, पहला करेक्ट है। और अंतर्देशीय व्यापार एक देश की सीमा के भीतर राज्यों के मध्य होता है, तो दूसरा वाला भी करेक्ट है। कोई भी देश आत्मनिर्भर तो नहीं है, अतः अंतर्राष्ट्रीय व्यापार सभी देशों के लिए परस्पर लाभदायक है। ठीक है, किसी को किसी से तेल ले लो, पानी दे दो, अरेबियन कंट्री में पानी तो है नहीं, ठीक है, तेल निकलता है वो। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। भारत में पत्तनों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पत्तन यानी पोर्ट, वर्तमान में भारत में प्रमुख पत्तनों की संख्या दस है। पत्तन जिस राज्य में स्थित है वही राज्य उनके लिए नीतियाँ बनाते हैं। छोटे या मझोले पत्तनों के विषय में राज्य एवं केंद्र दोनों ही नीतियाँ बनाते हैं। कौन सा सही है?
देखिए, वर्तमान में जो प्रमुख पत्तन है उनकी संख्या तेरह है, दस नहीं है। गलत है पहला स्टेटमेंट। पत्तन चाहे कहीं भी स्थित हो, अगर वो प्रमुख पत्तन है तो उसके लिए नीतियाँ बनाएगी सेंट्रल गवर्नमेंट यानी केंद्र सरकार। ऐसा नहीं है कि जिस राज्य में वो स्थित है उसी राज्य की सरकार उसके लिए नीतियाँ बनाएगी। तो गलत हो गया दूसरा स्टेटमेंट भी। छोटे या मझोले पत्तनों के विषय में राज्य एवं केंद्र दोनों नीतियाँ बनाते हैं, ये भी गलत है। छोटे या मझोले पत्तनों के विषय में राज्य सरकार नीतियाँ बनाती है, केंद्र सरकार नहीं। तो सही पूछा है इसने, सही तो कोई है नहीं इसमें, उपरोक्त में से कोई भी सही नहीं है, डी है इसका आंसर। देखिए, वर्तमान में भारत में प्रमुख पत्तनों की संख्या कितनी है? तेरह है, ठीक है, ना दस है ना आठ है, कुछ भी आ सकता है, तो गलत कर दीजिएगा। छोटे या मझोले पत्तनों की संख्या कितनी है? दो सौ है। और प्रमुख पत्तनों के संबंध में केंद्र सरकार नीतियाँ बनाती है तथा नियामक क्रियाओं को निभाती है, इसलिए गलत है दूसरा स्टेटमेंट। छोटे पत्तनों के लिए राज्य सरकारें नीतियाँ बनाती हैं और नियामक क्रियाएँ निभाती हैं, याद रखिएगा इस चीज़ को। तो तीसरा भी गलत हो गया। पंद्रहवां प्रश्न कांडला पत्तन से रिलेटेड है। कांडला पत्तन के संबंध में या संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कांडला पत्तन कच्छ की खाड़ी के मुहाने पर स्थित देश के पश्चिमी एवं उत्तर पश्चिमी भाग की जरूरतों को पूरा करता है। कांडला भारत का सबसे बड़ा पत्तन है। कांडला भारत का सबसे बड़ा पत्तन हो जाएगा तो मुंबई क्या करेगा फिर? मुंबई भारत का सबसे बड़ा पत्तन है। गलत है दूसरा स्टेटमेंट, पहला वाला सही है। कांडला पत्तन कच्छ की खाड़ी के मुहाने पर स्थित देश के पश्चिमी और उत्तर पश्चिमी भाग की जरूरतों को पूरा करता है, तो केवल पहला वाला ही सही है। देखिए, कच्छ की खाड़ी के मुहाने पर अवस्थित कांडला पत्तन को देश के पश्चिमी एवं उत्तर पश्चिमी भाग की जरूरतों को पूरा करने और मुंबई पत्तन पर दबाव घटाने के लिए एक प्रमुख पत्तन के रूप में विकसित किया गया है। विकसित किया गया है यानी ये एक कृत्रिम पत्तन है। तो सही है पहला स्टेटमेंट। कांडला पत्तन को विशेष रूप से भारी मात्रा में पेट्रोलियम, पेट्रोलियम उत्पादों एवं उर्वरकों को ग्रहण करने के लिए बनाया गया है। और दूसरा स्टेटमेंट गलत है क्योंकि मुंबई भारत का सबसे बड़ा पत्तन है, न कि कांडला। तो अतः दूसरा कथन सही नहीं है। प्रिंटिंग मिस्टेक थोड़ी सी हो गई है, मतलब प्रिंटिंग मिस्टेक नहीं हुई है, शब्द ही छूट गया है। और मुंबई पत्तन है बीस किलोमीटर लंबा और छः से दस किलोमीटर चौड़ा। तो बड़ी स्टेटमेंट होने के कारण पंद्रह प्रश्न ही ऐड किए गए थे। वैसे ट्वेंटी प्रश्न की प्रैक्टिस अब करते हैं, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हैं, पेड Telegram ग्रुप से जुड़ सकते हैं। जो भी टेस्ट आता है एक से दो बार जरूर रिवीजन करिए। धन्यवाद।